नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से haryana MEDIA NEWS के wellness wednesday में, जहां हम आपको बताते हैं आपकी सेहत से जुड़ी कुछ जानकारियों के बारे में। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि खाने के बाद वो कौन सी गलतियां हैं जो आमतौर पर लोग करते हैं और ये करना उनके लिए खतरनाक साबित हो सकती हैं। देखिए, अक्सर लोग खाना खाने के दौरान तो सावधानियां रखते हैं, लेकिन वो खाना खाने के बाद जाने अनजाने में कुछ ऐसे काम करते हैं जिससे उनके digestion और health पर बुरा असर पड़ता है। सिर्फ खाना अच्छा खाने से आपकी सेहत नहीं बनती, इसके लिए आपको खाना खाने के साथ अपनी आदतों का भी खास ध्यान रखना होता है। खाने का पूरा फ़ायदा हमें तभी मिलता है जब digestion ठीक से हो और खाने के सारे पोषक तत्व शरीर को मिल सकें। खाना का सही फ़ायदा चाहते हैं तो खाने के कुछ बातों पर आपको ध्यान रखना होगा। देखिए, कई लोगों को लगता है कि खाने के तुरंत बाद चाय पीनी चाहिए या फिर ये आदत होती है और एक चस्का होता है कि चाय तो पीनी ही है, मगर अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो हम आपको बता दें कि ये बहुत नुकसानदेह है। चाय में पॉलीफिनॉल्स और tannins नाम के केमिकल्स होते हैं जो कि खाने के पोषक तत्वों को ख़त्म कर देते हैं। चाय की पत्तियों में एसिडिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इसलिए तुरंत खाना खाने के बाद चाय पीने से प्रोटीन का digestion नहीं हो पाता और इनडाइजेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। खाने के कम से कम 2 घंटे बाद चाय पीनी चाहिए और इस बीच पाचन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी होती है। लोगों का मानना है कि खाना खाने के तुरंत बाद अगर आप टहलने निकलें तो इससे आपका खाना आसानी से पच जाता है, लेकिन आपको हम बता दें कि ऐसा भी बिल्कुल नहीं है। खाने के तुरंत बाद अगर आप टहलने निकलते हैं तो आपका digestion सही से नहीं हो पाता। इसके साथ साथ एसिड रिफ्लेक्स की प्रॉब्लम होती है। खाना खाने के कम से कम आधे घंटे बाद टहलना चाहिए, इससे ब्लड सर्कुलेशन भी ठीक बना रहता है। खाना खाने के तुरंत बाद फल खाने वाले आपको बता दें कि ये आदत भी बहुत अच्छी नहीं है। इससे क्या होता है कि आपका digestion सही तरह से नहीं हो पाता और पूरा न्यूट्रिशन फूड का बॉडी को नहीं मिल पाता। फल में बड़ी मात्रा में एसिड, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, स्टार्च आदि होते हैं जो कि खाना पचाने की प्रक्रिया को धीमा कर देते हैं। अंगूर, बेर, संतरा जैसे फलों में फ्लेवेनॉइड्स होते हैं जो कि पेट में मौजूद बैक्टीरिया इसका विभाजन कर थायोसाइनिक एसिड में बदल देते हैं, जो थायराइड ग्रंथि को कार्य करने से रोक देता है। लंबे समय तक ऐसा होने से ग्रंथि में बीमारियां भी पनपने लगती हैं। तो खाना खाने के 1 घंटे बाद अगर आप फल खाते हैं तो वो आपके लिए बेहतर रहेगा।
तो खाना खाने के बाद तुरंत नहाने से अचानक से बॉडी का टेम्परेचर गिर जाता है और बॉडी ठंडी हो जाती है, जिसका असर आपके ब्लड सर्कुलेशन पर पड़ता है। खाने के तुरंत बाद नहाने से डाइजेशन धीमा हो जाता है, क्योंकि हमारी काफ़ी एनर्जी बॉडी को टेम्परेचर के नॉर्मल रखने में खर्च हो जाती है। इस वजह से एसिडिटी, गैस और कब्ज़ हो सकती है। बहुत से लोग खाना खाने के तुरंत बाद सिगरेट पीते हैं, लेकिन खाना खाने के बाद पी गई सिगरेट 10 गुना ज़्यादा बुरा असर डालती है। खाने के बाद उसे पचाने के लिए ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है और सिगरेट पीने से उसमें मौजूद निकोटिन और टॉक्सिन्स ब्लड में 10 गुना तेज़ी से रिसता है, जिससे पाचक ग्रंथि, किडनी, दिमाग, दिल और फेफड़ों को नुकसान पहुंचता है। आपको बता दें कि इससे कैंसर की आशंकाएं भी बढ़ जाती हैं और साथ ही साथ दिल और सांस से जुड़ी कई बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है। देखिए, वैसे तो सिगरेट पीना बहुत बुरी बात है, लेकिन अगर आपको पीनी ही है, आप पीते हैं, तो कम से कम खाने के 2 घंटे बाद ही सिगरेट पिएं। मीठा या खट्टा खाने के बाद दांतों की ऊपरी परत यानी कि इनेमल कमज़ोर हो जाती है और इससे अगर आप तुरंत ब्रश करते हैं साथ के साथ तो वो निकल सकती है। इसलिए ध्यान दें कि खाना खाने के तुरंत बाद ब्रश ना करें। खाना खाने के कम से कम आधे घंटे बाद ही आप ब्रश को करें। खाना खाने के बाद तुरंत लेटने से आपकी सेहत पे बहुत बुरा असर पड़ता है। खाना खाकर तुरंत लेट जाने से डाइजेशन धीमा हो जाता है और खाना ठीक से डाइजेस्ट नहीं हो पाता, जिससे पेट की समस्याएं और सीने में जलन आदि हो सकती हैं। खाना खाने के कम से कम 2 घंटे बाद ही आप लेटें या फिर सोएं। अगर आपने बेल्ट पहन रखी है तो खाना खाने के तुरंत बाद आप पेट को आराम देने के लिए उसे ढीला ना करें। ये गलती आपको बहुत भारी पड़ सकती है। इससे डाइजेशन पर बहुत ही बुरा असर पड़ता है और इससे इंटेस्टाइन भी ब्लॉक होने का डर बना रहता है। खाना खाने के कम से कम आधे घंटे बाद आप अपनी बेल्ट को खोल सकते हैं। चलिए, इस वीडियो के लिए तो बस इतना ही। देश और दुनिया से जुड़ी बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए haryana media news.